Dear Students, चलिए हम लोग चलते हैं आज Class 12 के लिए Subject Math को पढ़ना सुरू करते हैं जैसा कि आपको पता है हम लोग Subject Math में NCIT बुक को फॉलो करते हुए हम लोगोंने Application of Derivative नामक चैप्टर को पढ़ रहा है और उस Application of Derivative नामक चैप्टर को हम लोगोंने Exercise NCIT के 6.5 में हम लोगोंने Question No.10 तक के Discuss किया था Question No.10 तक के Discuss किया था अब आज़े हम लोग Question No.11 से Discuss करना सुरू करते हैं और 11 में क्या Question बोल रहा है ज़रा उसको समझने का भी Process करेंगे तो Question No.11 क्या बोल रहा है It is given that at x is equal to 1 The Function x के पावर 4 62 x square ax plus 9 attain its maximum value on the interval 0 to find the value of it इस ग्यारा नमर से अवाल में जोशते हूँ Given है fx का value fx का value क्या दिया है फिर से ज़रा देख लेते हैं x के पावर 4 minus 62 x square फिर फिर प्लस एक्स प्लस 9 ठीक है यह तो दिया ही हुआ है और यहां इंटरवन हमें दिया हुआ है इंटरवन हमें दिया है 0 to 2 sorry 0 to 2 हाँ ठीक है इधर इंटरवन दिया है तवाल बोला गया है कि fx जो है maximum है कितना पे 1 पे fx जो है कितना पे maximum है 1 पे यहां पे निख्या है also given also given fx is maximum at x बराबर 1 सवाल क्या बोला कि fx का तो value दिया ही दिया है fx का value दिया है और इसमें सवाल हमें यह बोल रहा है कि आप a का value निकालो a का value पूछ रहा है a का value निकालना है और A का वैलू ऐसा निकालना है जिसमें A का वैलू निकालना है जिसमें X बराबर 1 पे सवाल बोल रहा है कि maximum है Fx is maximum कितना पे? तो add X is equal to 1 पे 1 पे ये वैलू maximum हो जा रहा है अब देख पा रहोंगे कि 1 पे जब वैलू maximum है तो यहाँ पे सबसे पहले जिस बैलू पे maximum होना चाहिए तो वहाँ पे F-1 के ज़ेगा पे 0 आना चाहिए सबसे पहले आप यहाँ से F-X equal to 0 किजिए F-X का मतलब कितना? F-X का मतलब 4XQ फिर minus 62 को 2 से साथ कितना होगा? तो 124X पलस इसका differentiation हो जाएगा ठीक है? Is equal to कितना? 0 अब हमको X के ज़ेगा पे कितना रखना है वई? 1 X के ज़ेगा पे कितना रखना है? 1 यहाँ पे लिखिएगा add X बराबर 1 तो जहाँ जहाँ X है वहाँ आप क्या रख दिजेगा? 1 यानि कि आप इसका खुद से solution कर दिजेगा X के ज़ेगा पे 1 रखिएगा और A का value यहाँ से निकाल दिजेगा ठीक है? X का value जैसे कि यहाँ पर रखिएगा 1 1 का Q हो जाएगा 1 और 4 को 1 से multiple करेंगे 4 फिर minus में यह है 124 तो उधर जाएगा तो देख लिजे कितना होगा? तो खुल मिलाकर हमें A का value यहाँ से निकालना है ठीक है? और जहाँ जहाँ X आएगा वहाँ पर आप इसका value रख्ट जीएगा तो हमें A का value निकाल जाएगा ठीक है? चलिए हम दो बढ़ते हैं नेक्स्ट कोश्चन की तरफ यह था कोश्चन नमबर 11 समझना आ रहा है ना? एवडैस X पराबर 0 किया एवडैस X का value इदर हो गया इसका differentiation कर लिया differentiation करके आया फिर क्या बोल रहा है? maximum कितना पर है? X बराबर 1 पर तो हम जहाँ जहाँ X है वहाँ पर हम लोग put कर लिये 1 ठीक है? चलिए next फिर हम लोग बढ़ते हैं question number 12 12 question number 12 12 number question क्या बोल रहा है? find the maximum and minimum value X plus sine 2X on 0 से 2P ठीक है बोल रहा है हमें X का value दिया है given FX का value क्या है बे? तो X plus बोल रहा है sine X यहीं ना X plus sine 2X है और interval दिया है 0 से लेकर 2P के बिच ठीक है? हमें इस case में क्या करना है? हमें इस case में maximum value भी निकालना है minimum value भी निकालना है ठीक है? सबसे पहले हम किस फर्वूला का use करते हैं ऐसे सवालों में? यहां पर लिखेंगे using f dash x equal to 0 f dash x का मतलब x का differentiation 1 और sin 2x का differentiation तो हो जाएगा cos 2x क्यों? तो कि chain rule लगाएंगे यहां पर जब chain rule लगाएगा तो 2x को 2x के respect में करेंगे तो sin 2x का बनेगा cos 2x और 2x फिर उपर जाएगा और फिर x के respect में करेंगे तो into में कितना? 2 is equal to 0 तो कुल मिला कर यहां पर आया 1 plus 2 cos 2x is equal to 0 ठीक है? is equal to 0 यहां से आप देख पार होंगे कि यह 1 उधर जाएगा तो minus 1 बनेगा तो 2 cos 2x is equal to minus 1 इसलिए cos 2x का बैलू कितना? minus 1 बटा में 2 तो cos 2x का बैलू अगर दोस्तों minus 1 by 2 होगा तो x का बैलू क्या क्या निकलेगा? यह हम लोगों को अब सोचना पड़ेगा क्यूंकि यहां पर आप देख पार होंगे कि x का बैलू क्या क्या हो सकता है? जैसे कि हम लोग कुछ प्रोपर्टिज पड़े थें हालांकि यह फरमूला साथ हम लोगों छुड़ गया होगा यह फिर नहीं पड़े होगी तो फुल मिलाकर हम कहना यह चाहर है कि जिस तरीके से साइनेक्स बराबर कॉसेक्स होता था तो हम लोग चुजों को तो पूट करते थे न कि क्या क्या पूट करने पर कौन कौन से वैलू मिलेंगे उसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर भी अगों में वो चीज़े जवर्वत पड़ी है और उसका हम लोग यहाँ पर फिलाल इस्तेमाल करने वाले है तो अगर कौस्ट टूएक्स इस इक्वालों में हम लोगों को तो अब एक्स के बारे में सोचना परता है पड़ेगा कि एक्स के जगा पे क्या रखा जाए कि इसका वेलू माइनस वन बाई टू हो जाए तो यहाँ पर अब हम लोग एक्स का वेलू सोचने माले हैं तो ध्यान रखेगा यह फूट की होगा वहाँ पर तो जोड दिज्जेगा कि लिएक्स बलाबर माइनस वन बाई टू होता है तो एक्स का वेलू यहां पर क्या होगा है जिने का जो जो के लाइन होगा वोawkाई गायी कि तो टूपाइब अ 3 होगा या फिर 4 5 by 3 हो सकता है 5 5 by 3 हो सकता है क्योंकि 0 से नेकर 2 पाई के बिच में बोल रहा था तो यह प्रोपेटिस अगर थियोरी में छुटा हुआ होगा दोस्तों वहां पर सब्सक्राइब कर देजिए तो हिस बार हमें पता चल रहा है कि 1 का वैलुए ये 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 इतना सारा चीज आ गया जब इतना सारा चीज आ गया तो हम लुग आप एपेक्स पर च्छेक करेंगे कि कि इस पर Absolute Maxima Minimum तो चलिए फिर से हम लोग काम कैसे करते हैं सब पर चेक करेंगे Now चुकि एफेक्स का वेलू क्या दिया है X प्लस साइन टू एक्स तो चेक करेंगे हम लोग चेक एफ जीरो पर चेक कर लेते क्योंकि कौन कौन से प्वाइट पर चेक करते पता है ना जीरो जीरो और टू पाई पर चेक करेंगे और X का जितना वेलू आया तो इतना सारा वेलू क्यों लिखे क्योंकि जीरो से टू पाई के बीच में बोल रहा था तो इतना इतना चीज रखने पर माइनस 1 बे 2 आ रहा था तो अब आप 0 पर चेक कीजिए तो f 0 यहां बन रहा है 0 प्लस sin 2 इंटू 0 तो 0 का तो 0 और sin 2 में 0 से गुना करेंगे तो 0 और sin 0 का वेलो 0 तो 0 हो गया उसी तरीके से आप f 2 pi पर चेक कीजिए तो यहां हो जाएगा 2 pi प्लस साइन 2 इंटू 2 pi तो कितना हो गया 2 pi प्लस 4 pi ना साइन कितना हो गया यहां पर 2 इंटू 2 pi कितना तो साइन 4 pi साइन 4 pi और साइन 4 pi का वेलो कितना होता है 4 pi का मतलब समझ रहे है साइन 4 pi का मतलब होता है 720 तो यहां पर याद रखिएगा साइन 4 pi का वेलो हमें कितना होता है 0 होता है साइन 4 pi का वेलो कितना होता है 0 तो यहां हो गया 2 pi प्लस 0 और टूपाई में अगर जिरो एड़ करेंगे तो हम लोगों को कितना होता है यहां पे टूपाई ठीक है यानि कि कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो अगरेंगे तो टूपाई करेंगे तो टूपाई ठीक है अच्छा फिर वैसे चेक करना है यहां लिखेंगे पाई भाई थी प्लस साइन टू इन्टू पाई बाई थ्री इस इकोल टू पाई बाई थ्री का तो पाई बाई थ्री रहेगा प्लस साइन टू पाई बाई थ्री तो टू पाई बाई थ्री पर कितना होता है वह वैलू तो यह तीन से साड़ बार में कटेगा ठीक है तो यहां पर कितना हो जाएगा अगर हम लोग का बात करें तो पाई का वेलू 180 और 180 में 300 डिवाइड करेंगे तो 60 और 62 ना का 120 तो साइन ृटलो कितना होता हा run देतें तो साइन नाइनटी प्लस 30 पे टूटेगा तो तो नहीं की साइन एक वोषवी टो रूट Cartoon कि यहने इसका कितना हो जाएगा दोस्त naval को जूरत फिसके यह रूट रूट 3 भाई 2 और जिसका वेलू देख पार होंगे हमलों इसका वेलू डरेक्ली 2 पाई हो गया इसका हम लोग अलसियम ले लेंगे तो 3 2 गाईल सिक्स 3 टू जा 6 2 पाई प्लस 3 रूट 3 ठीक है यह हम लोगे को आ रहा है भी फिला रहे फिर चलिए हम लोग देखते है next 5 2 पाई बाई 3 पे तो 2 पाई बाई 3 यानि कि यहाँ पे तो 2 पाई बाई 3 रखना है 2 पाई बाई 3 रख दिया वैसे ही प्लस साइन 2 इंटू 2 पाई बाई 3 तो यह 2 पाई बाई 3 तो रहे गए रहेगा इसका वेलू होता है 4 पाई बाई 3 को जब आप कैल्गूलेशन किजिएगा इसका वेलू आजाएगा माइनस रूट 3 बाई 2 और इसमें से इसमें घटा लिजेगा जितना आएगा उसी तरीके से आप 4 पाई पे निकालिएगा 4 पाई बाई 3 तो 4 पाई बाई 3 पे फिर से आपका इसका वेलू चींज होते रता है तो फिर से आपका रूट 3 बाई 2 एड हो जाएगा किस में फिर से 5 pi by 3 पे आप चेक करेंगे फिर से माइनस हो जागा root 3 by 2 यानि कि कुल मिला कर आप जितना भी वेरू निकालेंगे उस में से जो maximum आएगा हम लोगों का वो 2 pi आएगा और minimum कितना आएगा? 0 तो इसका answer क्या होगा? मतलब हम यह कहा रहें कि जैसे इसको किया है? sin 2 into 2 pi by 3 वैसे ही आप करेंगे sin 2 into 4 pi by 3 तो इसका पूरा का वेरू कितना होगा? तो root 3 by 2 तो कि यह plus होता है फिर minus फिर plus फिर minus और वैसे ही 5 pi by check करेंगे यहाँ 5 pi by 3 रहता तो minus root 3 by 2 हो जाता तो सबका भेरू आप खुद से भी निकाल सकते हैं तो आप पाएंगे कि maximum कहा हो रहा है? तो maximum हो रहा है हम लोगों का 2 pi पे और minimum कितना हो रहा है? 0 पे तो इसमें maximum और minimum पूछ रहा था देख लेते answer क्या दिया है? इसमें question number कितना 11 न? 12 हाजी maximum देखिए 2 pi पे है और minimum कितना पे है? 0 पे है तो सबका चेक करेंगे तो हम लोगों का इधर कुछ नहीं निकलेगा आप यहाँ पर क्या कीज़ेगा simple रह में हम लोगों को चेक कर सकते हैं ऐसे चेक करने में को लिक्कत नहीं है लेकिन हम लोगों का जो आएगा न वो 2 pi पे ही maximum आएगा तो आप यहाँ पर लिक्रिज़ेगा so maximum value कितना आ रहे है 2 pi कितना पे तो add x बराबर 2 pi पे और add minimum value कितना आ रहे है minimum value 0 आ है कितना पे तो add x बराबर 0 पे 0 पे minimum 2 by the maximum उसके बीचवाले पे कोई नहीं ठीक है चलिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं तो question number next 13 13 number क्या बोल रहे है 13 number question बोल रहे find 2 number whose number is 24 and product is larger as possible ऐसा दो नंबर ग्यात करना है दोस्टों दो नंबर का value ऐसा निकालना है जो क्या हो तो जोडने पर 24 आए और जब उसको गुना किया जाए तो सबसे जादा से जादा आए जोडने पर कितना है ना चाहिए 24 और गुना करने पर maximum आना चाहिए तो चलिए Let The first number Is equal to x पहला number क्या है? x Then Other number Other number क्या होगा? तो जोडने पर 24 होना चाहिए ना तो दूसरा को हम बूल सकते हैं 24-x नहीं क्या? भाई मेरे बोला जा रहा है कि दो ऐसा number बताओ जिसको जोडने पर 24 होना चाहिए तो हम अगर 1 को x माल लिए तो दूसरा को 24-x मालना होगा ना तनुना तब दोनों को जोडेंगे तो x प्लस में और माइनस में कट के 24 होगा चाहिए according to question बोल रहा है कि जब दोनों को multiply किया जाए तब maximum होना चाहिए यानि कि according to question fx का value क्या होगा तो multiply करने पर x इन्टू 24 माइनस x माइनस x multiply करा दिया तो multiply करने के बाद fx का value क्या चाहिए 24x माइनस x स्कौर यूजिंग यहां पर हम लोग कौन सा फार्पोरा यूज करते है तो f-x बराबर में 0 अब यहां f-x कैसे निकालेंगी इसका 24x है तो 24x का differentiation 24 और माइनस x स्कौर का हो जाएगा 2x बराबर में कितना 0 हम इसको लिख सकते है 24 को उधर लेके जाएंगे तो यहां plus में है उधर ले जाएंगे तो माइनस में 24 तो माइनस 2x बराबर इसको उधर ले जाएंगे तो माइनस में 24 और यह माइनस माइनस cancel out हो गया तो x का value कितना निकाल गया 24 बढ़ता 2 यानि कि दोस्तों 12 तो जब x का value 12 निकल गया तो हम लिख देखेंगे so first number कितना first number को हम कितना माने थे first number को x माने थे तो x का value आ गया 12 other number दूसरा number other number कैसे निकालेंगे तो दूसरा number को 24 में से घटा देना था तो 24 माइनस 12 तो इस तरीके से दोनों number हमें पता हो जाएगा दोनों number कितना कितना है तो दोनों number 12 और 12 है तो इस तरीके से हम लोग इसका question का solution करेंगे हमें दो number पूछ रहा था जोडने पर 24 होना चाहिए तो देखलो भई 12 और 12 को जोड़ो 24 हो जा रहा है और गुना करो तो सबसे maximum आएगा 12 और 12 को गुना करेंगे तो 144 होगा अब आप बोलोगे इसे तरह और ग्यारह को जोड़ने पर भी तो 24 आता है लेकिन दोस्तों 13 और 11 को गुना करेंगे आप तो 124 ही आएगा सबी 13 और 13 143 आएगा सोच लो 13 और 11 को जब आप गुना करेंगे 147 हमको गुना करने पर ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए था तो 12 बारा को गुना करेंगे 144 आएगा जो सबसे ज़्यादा होगा अब आपको लोग किसे 14 और 10 को जोड़ने पर भी तो 24 आ रहा है हम बोलों कि हाँ आ रहा है लेकिन सवाल क्या बोला था कि दोनों को गुना करने पर मैक्सिमम होना चाहिए तो 14 और 10 140 ही हो रहा है दिक्कत है न हम लोग को क्या चाहिए था हम लोग को चाहिए था सबसे ज़्यादा तो 12 और 12 ही हो सबसे ज़्यादा 144 चले रहे नेक्स कुश्चन पर आते हैं कुश्चन नमबर 13 चले देखे एक कुश्चन नमबर 14 क्या बोल रहा है 14 नमबर कुश्चन बोल रहा है find two positive number x and y such that x plus y का वेलू दिया है 60 and xyq का वेलू maximum है सवाल में हमें given है x plus y का वेलू 60 इसलिए हम बोल सकते हैं न गई x बराबर उधर y जाएगा तो 60 minus y नहीं बोल सकते हैं फिर सवाल बोल रहा है कि हमें x का वी देलू निकालो और y का भी देलू निकालो कब तो xy जो maximum है दोस्त जिसके बारे में maximum या minimum बोलेगा उसी को हम लोग मानते हैं fx तो हम यहाँ पर मान लिए let fx is equal to xyq हम fx इसको क्यों माने क्योंकि इसी के बारे में सवाल बोला है maximum के बारे में तो इसको हम लोग fx मान लिए अब इसी fx को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं x का x छोड़ दिया y के जगा पर लिख दिया 60- sorry sorry y का ही धैलू निकाल लेते हैं थोड़ासा fx अच्छा लगेगा तो यहाँ से आप y का धैलू निकाल लेजिए तो 60-x हो जागा कोई दिखत नहीं है हम x का बैलू नहीं x में होगा चुकि fx का मैंनों हम लोग क्या आया था दूस्त x इंटू स्टार्ट माइनस x का क्यूड और हम लोग इसको a-b के हॉल क्यू पर तोड़ दिया था ना इसलिए हम लोग फ़र्स गये थे तो वैसी गलती इस बार नहीं करते हैं क्योंकि अब हमको पता नहीं था कि अगर थोड़ेंगे तो आगे प्राब्लम हो जाएगा वो कभी दिमाग से निकल जाता है तो यहां पर हम लोग ना खुद से फ़स गये थे यहां पर a-b का हॉल क्यू करने में वैसे फ़सने का कोई मतलब नहीं है मेरा कहने का मतलब कि आगे में हम लोगों को प्राब्लम हो गया तो इसलिए अब थोड़ा सा बैक आते हैं एफ्रिक्स का वेलू इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं अब यहीं के बाद डारेक्स यूज करते हैं एफ्रिक्स एक्स इक्वल टू जेरो ठीक है यूजिंग करते हैं फर्मना अब इसका डिफ्रेंसेशन कैसे करेंगे तो इसको माल लिया यू और इस पूरा को माल लिया भी तो यू को बाहर करेंगे भी का डिफ्रेंसेशन साथ माइनस एक्स का प्यू को किसके रिस्पेक्ट में 60-x के respect में और 60-x उपर जाएगा और फिर इसको x के respect में देख ये कितना से असानिते हो गा है प्लस इस बार क्यों बाहर निकालेंगे 60-x क्यों को बाहर निकालेंगे और dx बड़ा by next equal to 0 यहां पर differentiation करके क्या रहा है x into इसका differentiation क्या होगा त्री साथ माइनस एक्स का हॉल स्क्वार ठीक है डिर स्टुडेंट टेक्निकल प्रॉब्लेम होने के वज़त से आधा हम आपको बोड पर बता रहे हैं और आधा कॉपी पर बता रहे हैं इसके लिए हमें खुद भी खेद है चले लेकिन फिर भी हम लोग को पढ़ाई को जारी रखना है तो मजबूरा नवस्ता में हम लोगो कभी कभी ऐसे सिच्वेशन को अपनाना पड़ता है तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम लोग कहां तक पढ़ रहे थे बोड पर कि यहां तक हम लोग सिच्वेशन देख लिए थे कि यू को बाहर करेंगे भी का डिफ्रेंशेशन और भी का डिफ्रेंशेशन का मतलब साट मैनस एक्स का क्यू है न इसको साट मैनस एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे और नीचे जो साट मैनस एक्स है इसको उपर रखके डिएक्स के रिस्पेक्ट में फिर भी को बाहर करेंगे यू को डिफ्रेंशेशन ठीक है तो कुल मिला कर अगर देखा जाए यहाँ पे तो एक्स इंटू साट मैनस एक्स का क्यूब है तो यहाँ पे जिब हम लोग का क्यूब है तो हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं थ्री को बाहर कर सकते हैं और साट माइनस एक्स का हॉल स्क्वार ठीक है क्योंकि पावर थ्री है न एक पावर हो जाएगा कम तो दू हो जाएगा इंटू यह सिक्स्टी माइनस एक्स है तो इसका डिफ्रेंशेशन कितना हो जाएगा इसका डिफ्रेंशेशन माइनस वन फि यह दोनों में से情況 देखिये कि क्या common हो रहा है हम लोग का तो 60-x का half square यहाँ है 60-x का cube है तो यह दोनों में से क्या common हो गा? तो हम लोगों का 60-x का half square common हो जाएगा तो जब यह common होगा तो यहाँ पर क्या बचेगा? 3 को x से multiple करेंगे 3x और यहाँ minus 1 है तो minus 3X ठीक है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 60 minus X का square है और यहाँ पर power 3 है तो square को हम बाहर निकालेंगे तो 60 minus X already हम लोग का बच जाएगा equal to 0 ठीक है तो यहाँ पर क्या बच रहा होगा हम लोग को 60 minus X का whole square और यहाँ बच रहा होगा 60 minus 4X equal to 0 ठीक है इसको दो पार्ट में तोड़ेंगे तो कौन-कौन से parts एक बचेगा 60 minus X का whole square equal to 0 ठीक है तो यहाँ बच रहा होगा 60 minus X equal to इधर square है तो इधर under root जाएगा तो 0 का 0 बनेगा तो यहाँ से 60 is equal to X यानि कि X का value यहाँ पर कितना हो गया 60 ठीक है एकस का value कितना हो गया 60 अच्छा उसके बाद अगर बात करें तो 60 minus 4X equal to 0 ठीक है यह minus 4X है उधर जाएगा तो कितना बचेगा 4X is equal to 60 इसलिए X is equal to 60 by 4 तो यहाँ कितना हो गया डिवाड़े करेंगे तो 15 यानि कि X का value आ गया हम लोगों का दो चीज एक एकस का value दोस्तों आया है 60 और वाई का एड एकस के जगह पे अगर हम लोगों साथ रखेंगे तो य के जगह पे कितना होगा 0 अब समझ पा रहे होंगे ना एकस के जगह पे साथ रखेंगे तो य के जगह पे 0 रखेंगे ते भीना साथ और 0 को add करेंगे तो साथ होगा लेकिन दोस्तों एड एक्स के जगा पर अगर इसको हम लोग 15 यूज करेंगे ठीक है तो एक्स के जगा पर 15 यूज करेंगे तो वाई के जगा पर कितना रखेंगे तो यहां पर 15 है तो यहां पर हमको कितना रखना पड़ेगा 45 रखना पड़ेगा ठीक है तो 45 और 15 को add करने के बाद कितना हो जाएगा 60 हो जाएगा dear students तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हम लोगों को x का value 60 अगर रख रहे हैं तो y का value कितना रहे हैं 0 और x का value अगर 15 आ रहे हैं रख रहे हैं तो y का value कितना रहे 45 तो आप देख पा रहोंगे कि X का वेलू 15 है Y का वेलू कितना आया 45 X का वेलू 60 है तो Y का वेलू कितना आ रहा है 0 हमको यहाँ पे सवाल maximum बोला है किसका तो X Y Q का X Y Q का वेलू maximum होना चाहिए तो अगर Y के जगा पे आप 0 रखिएगा तो maximum नहीं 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 होगा पूरा का पूरा 0 हो जाएगा इसलिए हम लोगों का यह not exist हो जाएगा यह not exist यह not exist नमबर होगा इसलिए X का वेलू 15 यानि कि 15 और Y का वेलू 45 यह हम लोगों का correct answer हो जाएगा चले देखते हैं next question तो अभी हम लोग देख रहे थे question number 14 अब चले हम लोग चलते हैं question number 15 को solve करते हैं 15 number question को ठीक है 15 number question आप देख लिएगे क्या बूला जा रहा है question find two positive number X and Y find two positive number X and Y such that their sum is 35 sum कितना होना चाहिए इसका 35 and the product X square Y के power 5 is a maximum तो आप इसमें क्या बूलिएगा X and Y का जो sum है ना हो 35 है यानि सवाल में हमें given है given क्या है X plus Y का value 35 ठीक है X plus Y का value कितना 35 अब जब X plus Y का value 35 है तो यहाँ से आप निकाल सकते है Y का value कितना Y का value होगा तो Y का value हो जागा 35 minus X ठीक है according to question हमें question में दिया हुआ है कि जो function दिया है यानि कि FX का जो value दिया है वो कितना दिया है कि इसके बारे में maximum बोल रहा है तो X square Y के power 5 के बारे में बोल रहा है कि यह maximum है तो जब यह maximum है तो इसी को न हम लोग FX मानते हैं तो FX मान लिएं तो हम लोग FX को ऐसे भी लिख सकते हैं कैसे? X square और Y के जगा पर क्या लिख सकते हैं? 35 minus X K power 5 ठीक है अब हम लोग किसका यूज करना होगा यहाँ पर? तो अब आप लिखिएगा Using F dash X equal to 0 ठीक है तो यहाँ पर F dash X का मतलब यहाँ पर हम लोग इसका differentiation करेंगे तो F dash X का मतलब इसको मानेंगे U और इस पूरा को मानेंगे हम लोग V ठीक है तो U into V का differentiation क्या होता है U को बाहर करेंगे V का differentiation प्लस V को बाहर करेंगे और U को differentiation यानि कि F dash X जो होता है हम लोगों का U को बाहर करेंगे यानि कि X square को बाहर करेंगे V का differentiation V का differentiation का मतलब 35 minus X के power 5 बटा में D 35-x और फिर निच्छे वाला को ऊपर ले जाएंगे 35-x बटा में dx ठीक है अच्छा फिर अगर बात करें तो भी को बाहर कर दियें इसपर अगर बाहर करेंगे याने कि 35-x के पावर 5 को बाहर कर दियें किसका दिफरेंसेशन तो x ऐसकूर का डिफरेंसेशन ठीक है बराबर कितना 0 अब आप देख पार होंगे हम इधर क्या लिख सकते हैं एक्स स्कूर इंटू अब यहाँ पे पावर 5 है न में तो 5 को हम बाह बाहर कर देंगे 5 पो जैसी बाहर करेंगे तो यहां पर पावर में एक कम हो जाएगा इटमिन्स कि 35 माइनस X के पावर में कितना 4 and into 35 का डिफ्रेंसिशन कितना होगा 0 और माइनस में X है न तो माइनस X का डिफ्रेंसिशन माइनस 1 प्लस यहां पर देख पा रहोंगे क्या है 35 माइनस X के पावर 5 into X स्क्वार का डिफ्रेंसिशन कितना तो X स्क्वार है तो इसका डिफ्रेंसिशन करते हैं 2X equal to 0 अब आप यह दोनों को देखिए तो यह दोनों में क्या common हो रहा है तो यह दोनों में जो हम लोगों को common बन रहा है वो 35 माइनस X के पावर यहां पर 4 है और 35 माइनस X के पावर यहां पर क्या है 5 है तो दोनों में क्या common हो रहा है तो 35 माइनस X के पावर 4 हम लोगों को द माइनस में 5, X स्क्वार, यहाँ पर बन रहें प्लस, यहाँ पर 4 कोमन हुआ है, तो एक तो बचे गा न, 35- x एक ठो बचे गा, और यहाँ पर अलरेडी 2x, रिक वल्टू जीरो, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख पा रहोंगे, 35- x के पावर कितना, 4 और यहाँ पर, माइनस 5x square और इसको देख पा रहे होंगे 35 को 2 से गुना करेंगे तो हो जाएगा 70x 70x और यहाँ हो जाएगा माइनस 2x square एक वल्टू कितना? 0 ठीक है तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 35-x के पावर कितना हुआ? 4 और इधर आया कितना? यह माइनस 5x square है यह माइनस 2x square है तो माइनस 7x square एक वल्टू 0 ठीक है? तो कुल मिला कर अगर देखा जाए तो हम लोगों को यहाँ कैसे बन रहे है? तो 35 माइनस x के पावर 4 ठीक है? और यहाँ पर 70x है और माइनस 7x square है तो यह दोनों में क्या common हो रहा है? तो 7x common हो रहा है तो 7x common करेंगे तो यहाँ हो जाएगा 10 माइनस ठीक है? x यहाँ पर 7x इसमें से common कर लिया तो यहाँ हो जाएगा 10 और यहाँ हो जाएगा minus x equal to 0 अब देख पार होंगे कि यहाँ पर हम लोगों को तीन गो गुनन खंड मिला एक 35-x के power 4 into 7x into 10-x तो हम लोग इसको कितना पार्ट में बाटेंगे? तीन पार्ट में बाटेंगे एक कौन सा? तो एक 35-x के power 4 35-x के power 4 equal to 0 तो हम यहाँ से 35-x बराबर कर दिये 0 इसलिए x का value कितना? 35 अभी x का value तीनों में आएगा अब तीनों में कौन सा यूज करेंगे? कि maximum आएगा वह हम लोगों कुछ एक करना पड़ेगा x का value कितना है? 35 फिर दूसरा वाला गुनन खंड क्या है? 7x तो यहाँ हम लोग 7x बराबर 0 इसलिए x बराबर कितना? दूसरा x का value आएगा 0 फिर अगला गुनन खंड क्या है? 10-x तो 10-x इक्स इक्वल टू 0 इसलिए यहाँ पे जो x का value आएगा 10 अब देखलो वई यहाँ पे हम लोग चुकि x का value 35 है x का value 0 है और x का value 10 है ठीक है? अब सब का अब लिखो यहाँ पे चुकि x प्लस y का value कितना था? 35 था शुरू में देखलो भई शुरू में था ना तो अगर आप at x बराबर ठीक है? x का value अगर आप देख पार होंगे अब लोगों का x का value 3 हो निकला x का value 35 निकला x का value 0 निकला और x का value कितना निकला? तो हम लोगों को निकला 10 ठीक है? तो अब आप क्या करो? हम लोग तो जानते हैं ना भई? x प्लस y का value कितना दोनों को add करना से बोल रहा था? 35 तो add x is equal to अगर 35 करेंगे X is equal to 35 तो अगर X is equal to 35 होगा तो हम लोग Y का value कितना निकालेंगे तो X is equal to 35 होगा तो Y का value आप देख पा रहे होंगे 0 हो जायेगा ठीक है X का value अगर 35 रखेंगे तो Y का value 0 रखना पड़ेगा तबी न दोनों को add करेंगे तो 35 होगा अच्छा फिर बोल रहे हैं कि अगर आप at X is equal to 0 रखते हो X is equal to 0 रखते हो तो फिर Y का value कितना होता है 35 समझे ले ना बात यानि कि X के जगह पे अगर आप 0 रखते हैं तो Y का value कितनी होती है 35 होती है ठीक है तो X के जगह पे 0 तो Y का value कितनी 35 अगर X का वेलू आप अगर रखते हो 10 X का वेलू आप रखते हो 10 तो Y का वेलू कितनी रखने पड़ेगी 25 ना क्योंकि इसको इसको एड करने से हम लोगों को कितना मिलने चाहिए 35 अब सवाल बोल रहा था हमें किसका वेलू मिक्समम होना था भाई तो आप देखो इधर फ् और Y के पावर 5 का जो वेलू होना चाहिए वो मैक्सिमम होना चाहिए मैक्सिमम मतलब दोस्त अधिकतम अधिक से अधिक होना चाहिए तो अगर वेलू आप X का वेलू 35 रख दिया और Y का वेलू 0 रख दिया तो पूरा का मामला तो 0 होगया ना भई तो मैक्सिमम तो हुआ आप ध्यान से समझो हम लोग X और Y का value उसी को करेंगे जो maximum होगा ठीक है हम लोगोंने X का तो value निकाल लिया और X का value रखने से Y Y का भी value निकाल लिया अब इसमें कौन सा तीन condition है हम लोगों तो X और Y का value निकालना है वही यही न तो अगर आप X के value 35 रखो और Y का value 0 रखो तो यह पुरा का पुरा मामला तो 0 हो जाएगा न वही अगर आप X का value आप 0 रखो और Y का value 35 रखो फिर 20 का value 0 हो जाएगा तो हमें तो maximum मिलेगा नहीं तो दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे X का value 10 और Y का value 25 अगर यह दोनों value को रखेंगे न तभी हम लोगों को maximum आएगा तो right answer is so X का value finally हो जाएगा हम लोगों को so finally X का value 10 and Y का value 25 दोस्तों ठीक है हम आखिर यही को क्यों कर रहे हैं और भी तो X और Y का value आई थी लेकिन इसको हम नहीं बोल रहे थे क्योंकि सवाल maximum बोल रहा था तब आपका सवाल होगा कि सर अगर minimum बोलता तो तो अगर minimum होता दोस्तों तो यह दोनों ही answer होता समझ रहे हैं क्योंकि minimum का मतलब कम और maximum का मतलब ज़्यादा तो X और Y का value इसको रखने पे ज़्यादा आएगा न क्योंकि यह दोनों को रखने पे तो 0 आ जा रहे है तो simple way में आप समझ पा रहे होंगे इन चीजों को हम लोग ऐसे ही solution करते हैं फिलाल चलते हैं next question की तरफ question number अभी हम लोग कर रहे थे कितना number तो अभी जो कर रहे थे हम लोग देखे पा रहे है थर्टी फाइब वह ले कोशन था यह कोशन था question number 15 था चलिए हम लोग 16 की तरह बढ़ते हैं question number क्या बोल रहे है 16 find two positive number whose sum is 16 देखे and some of whose cubes minimum देख लो भाई यहां पे सवाल से समझो कुई चीज़े ना मैट्स में थोड़ से समझना पढ़ता है आपको find two positive number बोल रहे हैं हुझ सम इच कितना 16 and the sum of whose cubes is minimum बोल रहे हैं तो ध्यान रखो सब कुछ काम वही करना होगा एक्स और वाई का वेलू ऐसा चुनना होगा जहां पे minimum हो ठीक है तो हमें क्या बोल रहे हैं सवाल में क्या बोल रहे हैं देखो भई तो आप ऐसा कर लो लेट कि दो फ़र्स्ट नंबर कि फ़र्स्ट नंबर कि इस इकवल टू एक्स ठीक है देन एंड देन सेकेंड नंबर कितना बोल रहे है तो आप सोचो कि दो नंबर को एड करने से हमें 16 मिल रहे है दो नंबर को एड करने से कितना दूसरा को क्या मानना पड़ेगा एक्स ठीक है फिर क्या बोल रहे है according to question ये बोल रहे है कि दोनों नमबर का cube करना है, cube मतलब घन, जैसे कि x के power भी cube करना है, और plus 16-x का भी cube करना है, यानि दोनों नमबर को cube करके अगर जोड़ेंगे, जैसे पहले समझो सवाल, बोल रहत हमें, कि दो नमबर ऐसा है, जिसको add करने के बाद 16 होना चाहिए, तो एक नमबर को हम x मान चु करने, ठीक है, अब दो नमबर जो आया मेरे पास, फिलाल, इन दोनों नमबर को हम लोग क्या करने माले है, cube करके add करने वाले है, क्या करने माले है, cube करके add करने वाले है, तुझ बोला गया कि जब ये दोनों नमबर को cube करके आप अगर add करोगे, ठीक है, तो इसके बारे में सवाल बोला कि हमें क्या आना चाहिए वही मिनिमम आना चाहिए तो हमको maximum बोले या फिर minimum बोले उसी को हम लोग ना x fx मानते हैं आप करो भई लेट fx is equal to x q plus solar minus x का क्यूब ठीक है यह हम लोग मान चुके आखिर हम इसी को क्यों माने वही क्योंकि इसी के नंबर का क्यूब करके और एड करने के बाद हमें मिनिमम होना चाहिए ऐसा सवाल में बोला है तो fx is equal to मान लिया अब यहां से हम लोग कैसा काम करते हैं वही तो using fx equal 0 यह rules होता है ना कि fx equal to 0 अब fx x कैसे करेंगे वही तो x के power 3 है तो इसको हम लोग करेंगे 3x स्क्वार प्लस 16-1 का क्यूब है तो हम अपने मन में कर लेते हैं इसको चैन्रू लगाएंगे तो यहां इसको हम लोग ब्रेक डाउन करेंगे तो कोई फायदा होगा अच्छा एक बिनट हम सबसे पहले 3 को common कर लेते हैं तो 3 को common करेंगे तो इधर क्या बनेगा एक स्क्वार और यहां माइनस ना plus minus minus 16 minus x का whole square bracket equal to 0 तो यहां से हमें पता चला क्या 60 minus माइनस सोला माइनस एक्स स्क्वार एक वल्टू कितना हो रहा है जिरो हो रहा है आप एक काम करो भई आप इसको करो क्या ए माइनस बी के हाल स्क्वार पर ना इसको तोड़ देंगे ठीक है तो ए माइनस बी के हाल स्क्वार पर तोड़ेंगे इसको तो क्या बनेगा इसको तो एक सो स्क्वार का एक सो स्क्वार ही छोड़ेंगे माइनस ए माइनस बी का हॉल स्क्वार कितना होता है 16 का स्क्वार तो 16 का स्क्वार कितना होता है 16 का स्क्वार हो जाएगा साथ 256 ना हाँ तो A-B का होल स्क्वार 16 का स्क्वार 256 ठीक है और फिर यहां क्या बन जाएगा तो माइनस 2AB तो 2AB करेंगे तो यहां 32X बन जाएगा ना और फिर प्लस में कितना X स्क्वार एक्वल टू में कितना 0 ठीक है अच्छा उसके बाद अगर देखा जाए तो यहां क्या बन रहा है X स्क्वार यहां माइनस 256 और माइनस माइनस प्लस 32X और माइनस प्लस माइनस X स्क्वार इक्वल टू 0 X स्क्वार और X स्क्वार देख पा रहे होंगे कैंसल आउट हो गया हो गया ना वई अब यहां पर आप देख पार होगी माइनस 256 और यहां पर 32 से इधर जाएगा तो क्या होगा वई माइनस 32 एक्स माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो गया यह 32 से कितनी बार में कट रहा होगा हम जान रहे हैं यह जो कटेगा सिंपली एक्स का वेलू निकाल दो भई एक्स का वेलू 256 बटा में कितना 32 यह कितना से कट रहा है यह तो 16 बार में कट रहा है नमबर पता चल गया एक तो सेकेंड्ड नमबर कितना होगा 16 में से आठ को घटा देंगे तो यहां पर कुल मिला कर अगर देखा जाया तो चुक्टी फ़रस्ट नमबर आया first number कितना आया first number is equal to कितना तो x x को हम लोग का आया 8 second number second number कैसे करेंगे second number 16 minus 8 तो कुल मिला के हम ले second number भी आ गया 8 है यानि कि x का value 1 number 8 और दूसरा number भी 8 तो इस तरीके से हम लोगों का अच्छा minimum के बारे हम बात कर लेते हैं तो दोस्त ये minimum maximum तब न होता जब x का value 2-3 हो आता ठीक है जैसे कि पिछले question में हम लोग x का value 3-3 हो निकला है ना तो x का value जब 3-3 हो निकला तो हम ये बोल सकते हैं कि तीनों पर हम कुछ एक करना होगा कि किसमे maximum या किसमे minimum जैसा सवाल बोल रहा था लेकिन हम लोगों को x का value सिर्फ एक ही आया ना तो जब x का value एक ही आया तो हम लोग जरा answer भी देख लेते हैं आपको दिखा देते प्रूफ के साथ कि answer क्या दिया है वही क्योंकि हम को हमें भी याद तो नहीं है कि कितना 16 है चलो भी 16 देखते हैं यह देख लोगो 16 देख पार उना आप कितनी यह 88 है है ना तो हम लोग का करेक्ट आंसर है नो डाउट्स चलिए हम लोग आगर बढ़ते हैं